नमस्कार, मैं हूं मनविंदर। MBNNetwork पे आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। किसी ने सोचा नहीं था कि जो पार्टी भ्रष्टाचार मिटाने के लिए पैदा होती है वो एक दिन खुद ही आकंठ भ्रष्टाचार में डूब जाएगी। शायद ऐसा किसी के जहन में नहीं आया होगा। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, वही आग्रह, वही निवेदन, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सभी राष्ट्रवादी भाई बहन अपनी टिप्पणी मेरे comment सेक्शन में ज़रूर ड्रॉप कीजिए, क्योंकि आपकी टिप्पणी मुझे ऊर्जा देती है, मेरे में एनर्जी आती है। तो दिल्ली सरकार के मुखिया जेल में है, आम आदमी पार्टी के सुप्रीमो भी वही हैं, लेकिन आम आदमी पार्टी जिसकी सरकार दिल्ली में है उसका छोटे से लेके बड़ा अधिकारी तक सुबह से लेके शाम तक उगाही करता है। और एमसीडी के तो कहिए कि पूरा उनका जो कुनबा है वही दफ्तर से तभी निकलता है जब उन्हें कहीं से ये पता चलता है कि अब हफ्ता वसूलने का समय हो गया है। उनकी इसी हफ्ता वसूली ने 3 स्टूडेंट की जान ली है और अब इस बात पे कोर्ट भी बहुत खफा है। और आप ये समझ लीजिए कि उसकी ये जो टिप्पणियां हैं मंत्रियों पर, कर्मचारियों पर, अधिकारियों पर, ये ले दे करके arvindkejriwal जो दिल्ली सरकार के मुख्यमंत्री हैं उनके लिए बहुत बड़ी मुसीबत बनने वाली है, क्योंकि arvindkejriwal लगातार जमानत के लिए प्रयास कर रहे हैं और ये लॉजिक देते हैं कि ये आदतन अपराधी नहीं है, ये ईमानदार हैं, ये कहीं भाग नहीं जाएंगे। लेकिन जिनके सारे मंत्रालय इतने बेईमान हों, उसके मुख्यमंत्री से क्या ईमानदारी की आ, उम्मीद की जा सकती है? और वो उनके वकील बार-बार एक ही गाना गाते हैं कि ये बहुत ईमानदार हैं, आपने इनको जेल में रख करके गिरफ्तार करके अच्छा नहीं किया है। चलिए, उनको तो जब जमानत मिलेगी तब की तब आपके साथ बात होगी, लेकिन High Court ने एमसीडी, दिल्ली Police, दिल्ली विकास प्राधिकरण सभी को जम करके लताड़ा है।
बेहद नाराज़गी उसकी दिखाई दे रही है High Court के जजेस की। दिल्ली High Court ने शुक्रवार को इस मामले की सुनवाई की और High Court ने केंद्रीय सतर्कता आयोग यानी कि सीवीसी उनको कहा है कि वो संघ लोक सेवा आयोग की तैयारी कर रहे स्टूडेंट्स की मौत के मामले की cbi की जांच की निगरानी करने के लिए एक वरिष्ठ अधिकारी को नॉमिनेट करें। साथ ही इस पूरी स्थिति की समीक्षा के लिए एक थर्ड पर्सन ऑडिट का भी उन्होंने ऑर्डर किया है। तो इससे आप अंदाज लगा सकते हैं कि High Court ने इस पूरे पूरे मामले पर कितना सख्त रवैया दिखाया है, उनका जो एटीट्यूड है वो कितना सख्त है। High Court ने टिप्पणी की कि ये निष्कर्ष निकालना गलत नहीं होगा कि दिल्ली की नागरिक एजेंसियों के पास जो प्रमुख बुनियादी ढांचा परियोजनाओं के लिए आवश्यक धन की कमी है, और कोर्ट ने यह भी कहा कि दिल्ली का अधिकांश बुनियादी ढांचा जैसे नालियां पुरानी हो चुकी हैं, उन्हें लगभग 75 साल पहले बनाया गया था। इन सब का जो मेंटेनेंस है बेहद बेहद खराब है। अब एक मिनट रोक करके मैं आपसे ये बात पूछना चाहती हूँ कि कोर्ट ने ये कहा है कि परियोजनाओं के लिए धन की कमी है। अब ये बात कभी भी किसी को भी समझ में नहीं आएगी। कोर्ट चूंकि हर विभाग में घुसकर देखता नहीं है, उनको जो फाइलें दिखाई जाती हैं कि हमारे पास पैसा नहीं है तो वो उसी को मानता है। लेकिन अब अगर यही सवाल किया जाए कि arvindkejriwal की इतनी लंबे समय से इतने बड़े-बड़े वकील उनकी जमानत के लिए पैरवी कर रहे हैं, केवल arvindkejriwal नहीं है, केवल विभव कुमार नहीं है, उनके साथ डिप्टी सीएम, पूर्व डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया भी हैं, सत्येंद्र जैन भी हैं, और उससे कुछ समय पहले तक आपके संजय सिंह भी थे। तो इनके लिए, इनके जो एडवोकेसी है, इसके लिए फंडिंग कहाँ से आ रही है, इनके लिए पैसा कहाँ से आ रहा है? ये एक एक्स्ट्रा खर्चा सरकार पर है जो किसी विकास कार्य में अगर लगे तो फिर नक्शा कुछ और हो। नालियों की बात हो रही है ना, विकास तो बहुत दूर की बात है। नालियां ही अगर सही बनी होती तो ये घटना नहीं होती।
आठ अप्रैल को 2024 को न्यायालय ने ये निर्देश दिया था कि अधिक कुशलता से समस्या का समाधान सुनिश्चित करने के लिए एक एजेंसी को केवल वर्षा में जो पानी का जो ड्रेनेज है, जो उसकी निकासी है, उसको कंट्रोल करना चाहिए। और इसके लिए कोर्ट ने जो प्रेजेंट सिचुएशन है उसकी समीक्षा के लिए फिर तीसरे थर्ड पार्टी को ऑडिट करने का आदेश दिया है। यानी कि पूरा मामला कोर्ट ने बेहद संगीनता से लिया है, संज्ञान लिया है, सीरियसली संज्ञान लिया है। कोर्ट ने ये भी कहा है कि हाल ही में जो त्रासदियाँ हो रही हैं, केवल दिल्ली में ही नहीं और जगहों पे भी, कि नागरिक एजेंसियों द्वारा न्यायालय के निर्देशों को पूरी तरह से पालन नहीं किया जा रहा। और दिल्ली high Court ने दिल्ली में प्रशासनिक स्थिति की आलोचना की और ये भी कहा कि अधिकारी जिम्मेदारियों को दूसरों पर डाल रहे हैं, मुद्दों को ठीक तरीके से सॉल्व नहीं कर रहे हैं, यानी कि मतलब जो समस्या है उसका समाधान करने की बजाय उसका जो दोष है दूसरे में बढ़ रहे हैं। तो ये तो दोस्तों ऊपर से लेकर नीचे तक चल रहा है। अगर हम केजरीवाल की ही बात करें तो वो ये नहीं कहते हैं कि विजय नायर जो है वो उनका अपना खास आदमी था, शराब घोटाले की बात आ गई है बीच में। वो ये कहते हैं कि विजय नायर आतिशी मार्लेना और सौरभ भारद्वाज को रिपोर्ट करते हैं, अपने आप को उन्होंने बचा लिया। तो अगर सीएम ऐसा है तो उनके जो आ, नीचे की फौज है वो भी बिल्कुल वैसे ही करेगी। जज ने केवल कर्मचारियों को ही नहीं सुनाया, एमसीडी को ही नहीं सुनाया, उन्होंने पुलिस को भी बहुत टाइट स्लैब दी है। अगर उन्होंने कहा है कि अगर फाइलें आपको एमसीडी से नहीं मिल रही हैं तो उसके लिए आप उनके ऑफिस में जाकर के उनकी फाइलें जब्त कीजिए। आपके पास एमसीडी अधिकारियों के फ़ोन नंबर हैं, आपके पास हिम्मत नहीं है, बस फ़ोन नंबर तो है लेकिन आप में हिम्मत नहीं है। शुक्र है कि आपने जो पानी अंदर चला गया था उसका चालान नहीं कर दिया कि ये पानी तहखाने के अंदर कैसे घुस गया। अब ये इतना बड़ा तंज है क्योंकि पुलिस की एक शैली होती है काम करने की। आपने बहुत बार सुना होगा कोई एक्सीडेंट हो गया तो दो ग्रुप होते हैं पुलिस के। क्यों? क्योंकि वो उस इलाके को अपना नहीं मानते। एक पक्ष कहता है पुलिस का कि ये हमारा इलाका है, दूसरा कहता है कि हमारा नहीं है। तो इसी में जो है वो डेड बॉडी काफ़ी टाइम तक पड़ी रहती है, या फिर कोई एक्सीडेंट हो तो बहुत देर तक उसमें ऐसे ही चलता रहता है, उसकी कोई जिम्मेदारी नहीं लेता। ठीक वैसे ही अगर पुलिस को कार्रवाई करनी हो तो आप यहाँ कैसे खड़े हैं, चालान कर दीजिए। तो उसी लहजे का इस्तेमाल करते हुए High Court ने ये कहा कि आपने शुक्र है कि उस पानी का चालान नहीं काट दिया जो उस तहखाने के अंदर चला गया था। कितना बड़ा उन्होंने देखिए नाराज़गी भी बता, जताई, तंज भी कसा, यानी कि कोई कोर कसर नहीं छोड़ी, सब कुछ सुना दिया। अच्छा, पुलिस ने एक और अच्छा काम कर दिया था, मैं अच्छा ही कहूँगी, उन्होंने अपनी समझ से हो सकता है उसे अच्छा कहा हो। जिस दौरान ये घटना होती है, एक तो तीन घंटे के बाद पुलिस वहाँ पहुँचती है। बेसमेंट में जो बेसमेंट में लाइब्रेरी में पानी भरता है, उसके बाद तीन स्टूडेंट की जो मौत होती है, जिसकी मैं बात कर रही हूँ, वहाँ पर वहाँ से एक चालक गुजर रहा होता है टू व्हीलर पे, उसको पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। अब उसको क्यों गिरफ्तार कर लिया, कोई लॉजिक नहीं है। तो इस पर भी पुलिस की फटकार लगी कि आप सड़क से गुजर रहे व्यक्ति को कैसे गिरफ्तार कर सकते हैं। पुलिस का सम्मान तब होता है जब अपराधी को गिरफ्तार करते हैं और निर्दोष को छोड़ते हैं। आप निर्दोष को गिरफ्तार कर रहे हैं, दोषी को छोड़ रहे हैं, ये तो बहुत दुखद है। अब इससे ज़्यादा कोर्ट और क्या कह सकता है। High Court ने एमसीडी को भी बहुत अच्छे से लताड़ लगाई और कहा कि एमसीडी की ये हालत है कि अगर एनक्रोचमेंट हो रही है, अनाधिकृत निर्माण हो रहा है, उसे किसी बिल्डिंग को सील करने के लिए कहा जाए तो सीलिंग के बाद उस बिल्डिंग का साइज़ कुछ ही दिनों में और बड़ा हो जाता है, यानी कि सील है लेकिन निर्माण चल रहा है। ऐसा मैंने भी बहुत बार देखा है कि सील है लेकिन निर्माण चले जा रहा है। क्यों? क्योंकि अब सील तो लगी हुई है, कोर्ट के आदेश से खुलेगी, लेकिन निर्माण को कौन मना कर रहा है? निर्माण तो जो संबंधित विभाग है, जो भी अथॉरिटी है, उसके लिए वो उनको छूट दे देती है कि आप करते रहिए, तो बिल्डिंग बन के खड़ी हो जाती है, सील अपनी जगह लगी हुई है। इस बात का भी जिक्र कोर्ट ने किया। उन्होंने ये कहा कि हम आदेश पारित करते रहते हैं पर उसका कोई असर नहीं होता। सख्त रुख अपनाते हुए कोर्ट ने कहा कि इस घटना की किसी ना किसी को जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। अब ये जो कोर्ट का कहना है, ये एक तरह से देखिए कानून में बंधे हुए हैं कोर्ट भी, और इन कानूनों के क्या लूप्स होल हैं, लूप होल्स हैं, वो एमसीडी को भी पता है और बाकी अथॉरिटीज़ को भी पता है। इसका फ़ायदा ये अथॉरिटीज़ लेती हैं।
इसीलिए कोर्ट ने ये कहा ना कि इस घटना का किसी न किसी को जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। दिल्ली उच्च न्यायालय ने दिल्ली के प्रशासनिक, वित्तीय, भौतिक बुनियादी ढांचे पर फिर से विचार करने के लिए जेएनसीडी के मुख्य सचिव की अध्यक्षता में एक समिति के गठन का निर्देश दिया है और इस समिति में डीडीए के उपाध्यक्ष, एमसीडी के अध्यक्ष और पुलिस आयुक्त सदस्य के रूप में शामिल रहेंगे और इस, इस समिति को अपनी रिपोर्ट आठ सप्ताह के भीतर देने के लिए कहा गया है। तो दोस्तों, ये कार्रवाई हुई है शुक्रवार को, लेकिन सब चीज़ें ज़रूरी भी हैं। कोर्ट की कार्रवाई ऐसी चलती है और जो एमसीडी है, पुलिस है, ये सब लोग भी अपने ही तरीके से काम करते हैं। लेकिन उन तीन स्टूडेंट्स के परिजनों से कोई पूछ के देखे कि अब उनके जिगर के टुकड़े कभी लौट के नहीं आएंगे। वो तो कुछ बनना चाहते थे, वो तो इस सिस्टम का हिस्सा बनना चाहते थे, लेकिन वो सिस्टम ही उन्हें खा गया। तो आप समझिए कि उनके परिजनों का क्या हाल होगा। कोर्ट ने अपना जो कुछ भी उसे करना चाहिए, कहना चाहिए, उसमें कुछ भी कहने सुनने के लिए छोड़ा नहीं और आगे इन लोगों को मानना है। अब देखिए पूरे मामले की जो है cbi की जांच सौंप दी गई है और कोर्ट ने इस निर्णय के पीछे की गंभीरता और लोक सेवकों के भ्रष्टाचार में जो संलिप्तता है उसको मेन वजह बताया है। अब ये ये जो चीज़ें होती हैं ना दोस्तों, ये सोचने की होती है कि आप किसी की जान को खतरे में डालकर तो हफ्ता नहीं वसूल रहे हैं, ये बात सोचने की है। तो यही बात कोर्ट कह रहा है कि जो लोक सेवक हैं वो भ्रष्ट हैं, उनकी हर भ्रष्टता में वो शामिल हैं, इस वजह से ये सारे काम हो रहे हैं। तो दोस्तों, आपने मेरे साथ पूरा वीडियो देखा, मैंने कोशिश की है वो पूरी पिक्चर आपके सामने लाने की जो कोर्ट में हुआ, जो कोर्ट ने कहा, जो एक्चुअल में हम महसूस करते हैं एज ए जर्नलिस्ट कि क्या होता है, अधिकारी किस तरीके का एटीट्यूड रखते हैं। अब आपको दूर जाने की ज़रूरत क्या है, आप केजरीवाल का ही एग्जाम्पल लीजिए, उसके नीचे पूरी टीम है उनकी। तो अगर मुखिया ऐसा होगा तो उनकी टीम कैसी होगी, बताने की ज़रूरत नहीं है। आपने दोस्तों मेरे साथ पूरा वीडियो देखा, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। एंड वीकेंड है आज, आप इंजॉय कीजिए और मेरे वीडियो देखते रहिए। अगेन जय हिंद, जय भारत।